हेई गाईज, I welcome you all to my channel SSE Smart Classes तो कल आपकी SSE CGL 2022 की अंसर की जो है वो टियर वन की आपको लिंक मिल गया था सबी ने अपने अंसर जो हैं मिला लिए होंगे किसके कितने marks मन रहे हैं देख लिए होंगे अब यहाँ पे कुछ कोशन है जो आप objection में डाल सकते हो, raise कर सकते हो तो इसमें per representation, per question की representation 100 rupees लगती है उसको raise करने की तो यहाँ पे separately जो है वो सबको जरूरत नहीं है अगर मालो किसी student में एक particular question को object कर दिया है raise कर दिया है तो अगर वो चीज़ valid पाई जाती है मतलब SSC से वो गलती हुई है उस question के regarding तो अगर वो student ने वो उसके regarding query डाल दिया तो सबको separately 100 rupees पे करके उस objection को करने की ज़रूरत नहीं है इसलिए अपने जो भी CGL के आप लोगों ने group बनाये होंगे तो वहाँ पे यह डाल देना जिसने जो भी question की जो objection raise की है तो वो बता दे कि कैसे कैसे उसने objection raise की है और वो valid भी है के नहीं तो यह वाला जो question है पहला in which year was the voting age reduced from 21 to 18 years SSC का answer 98 है वाकी चार option है बट इसका answer 9089 हो सकता है क्योंकि यह जो presidential accent है इसको मंजूरी मिली थी तो वो 1989 को मंजूरी मिली थी और तभी यह force में आया था तभी यह लाग हुई थी चीज़ तो यहाँ पर year पूछा है जहाँ पर voting age जो है वो reduce कर दी गई थी उसके बाद एक और question ID यहाँ पर दिखी यहाँ आपको folk dance का form पूछा है जो कि गुजराज state से associate नहीं करता गुजराज state से associate नहीं करता तो इसके यहाँ पर क्या है multiple answer जो है वो correct हो सकते हैं आपके तो जैसे होजा गिरी है यह आपका त्रिपूरा है तो definitely यह तो नहीं होगा उसके बाद आपका जो भवाई है यह actually गुजराथ का जो है वो folk dance जो है वो भवाई यह राजस्थान का तो है और साथ में यह गुजराथ का folk theater है not folk dance यहाँ पर folk dance का पूछा है जो भवाई है it can be also यह भी आपका हो सकता है विकोज यहाँ पर गुजराथ स्टेट का folk dance वो नहीं है तो बाकि सारे डांडिया गर्बा यह सब तो गुजराथ के हैं और जो भवाई है यह SSC ने इसको राजस्थान मान लिया है बट यह गुजराथ का folk theater भी है तो देखते हैं कि यह question represent करके देखेगा उसके बाद देखिए which of the following ut and states have the highest density according to the census 2011 यहाँ पर SSC का अंसर भी हार है और जो अंसर है वो चंडिगड होना चाहिए 2011 के census के दुरान कौन सी यसी union territory ये state है जिसकी density बहुत जादा थी highest थी तो इसका अंसर है जंडिगड तो I hope यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो like, share, subscribe कीजिए धन्यवाद